रतिका, जब भी हम कानून की बात करते हैं, अपनी न्यायिक व्यवस्था की बात करते हैं, तो हम हमेशा से सुनते आ रहे हैं कि कानून की नज़र में हम सभी बराबर हैं।
हम्म। लेकिन कभी कभार सिमरन ऐसे इंसिडेंट्स हो जाते हैं ना कि सही और गलत का फैसला करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए और कानून जो है वो किस तरह से हमारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन निकालता है?
हाँ रतिका, ऐसे में ना Principles Of Natural Justice का इस्तेमाल किया जाता है और ये ऐसे विचार होते हैं जिन्हें स्वाभाविक रूप से तो न्याय के साथ ही जोड़ा जाना चाहिए, फिर चाहे ये कानून का हिस्सा हो या फिर नहीं।
हम्म। तो क्या है Principles Of Natural Justice, क्या होते हैं इससे जुड़े हुए फैसले, ये कैसे हमें मदद करता है, ये सभी जानकारी आज हमारे साथ साझा करने के लिए स्टूडियो में उपस्थित हैं advocate Sakshi Kakkar, AOR, Supreme Court of India से। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे प्रोग्राम में।
आपका स्वागत है मैम। और ये जो Principles Of Natural Justice की हम बात कर रहे हैं, सुनने में तो थोड़ा लंबा चौड़ा शब्द लग रहा है। <laughs> अब आसान भाषा में आप इसे बताइए कि Principles Of Natural Justice ये कौन से सिद्धांत है, क्या आता है इसके अंतर्गत?
Principle Of Natural Justice का जो इवॉल्व हुआ है वो रोमन वर्ड जस्ट नेचुरल से हुआ है। जनरली ये क्या है, एक नैतिक और सामान्य लॉ जो होता है उसमें इसका यूज़ किया जाता है। अपना पक्ष रखने का अधिकार, अगर कोई भी किसी मुद्दे पर विचार विमर्श हो और उसका डिसीज़न देना हो तो उसके लिए क्या प्रक्रिया अपनाई गई है, Principles Of Natural Justice का मान्य वहाँ आता है। और ये आज से नहीं, ये कौटिल्य के अर्थशास्त्र और हमारे पुराने पुराने पुराण सिद्धांत हर जगह इसका विवरण अलग-अलग शब्दों में पाया गया है। जैसे कि आज अगर किसी के अगेंस्ट कोई भी डिसीज़न कोई अथॉरिटी लेती है या किसी की सस्पेंशन होता है, टर्मिनेशन होता है या टेंडर कैंसिल होता है, जनरली हर जगह पर ये प्रिंसिपल बहुत ज़रूरी है कि जिसके साथ या जिसके पक्ष में या जिसके विपक्ष में आप निर्णय ले रहे हैं, दोनों पक्षों को सुना जाए और वो भी अनबायस तरीके से सुना जाए। ये है principle of natural justice.
हम्म, तो Principles Of Natural Justice के इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट्स क्या हैं और कानून की नज, कानून इसके बारे में क्या कहता है?
Principle of natural justice के तीन बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हैं, जैसे कि आपको प्रॉपर सुनने के लिए दिया जाए जिसको कहते हैं रूल ऑफ हेयरिंग।
ओके।
दूसरा रूल ऑफ बायसनेस, यानी किसी की पक्ष के लिए जो भी एक पैनल कॉन्स्टिट्यूट हुआ है या कोई भी अथॉरिटी है या ऑफिसर है जिसको डिसीज़न लेना है, वो किसी के भी पक्ष के दो, अगर दो पार्टीज़ हैं तो उसके लिए वो किसी के लिए भी बायस ना हो।
हम्म।
अब बायसनेस किस किस तरीके की हो सकती है?
हम्म।
बायसनेस पर्सनल तरीके की भी हो सकती है। मानिए आप और हम हैं और मेरा आपके साथ दोस्ती बहुत अच्छी है और मुझे आप ही के एक आप ही को लेकर कोई डिसीज़न देना है, चाहे वो आपकी अपॉइंटमेंट हो, चाहे वो आपका किसी भी तरीके का कोई आपको लेकर डिसीज़न देना है, तो वो एक पर्सनल बायसनेस हो सकती है जहाँ किसी का किसी से कोई रिश्ता है, चाहे वो फ्रेंडशिप का हो।
हम्म।
यही नहीं, अच्छा रिश्ता, मान लीजिए कि आपके साथ किसी की एनिमिटी भी है, दुश्मनी भी है और आपको उसी को देखते हुए उसी के पक्ष या विपक्ष में निर्णय लेना है, तो पर्सनल बायसनेस आती है।
हम्म।
इसी तरह एक होता है पिक्यूनरी बायसनेस, जैसे कि आज मैंने एक किताब लिखी, किताब लिखी और बहुत सारी किताबों का सिलेक्शन होना है जिसके लिए कमेटी बिठाई गई है। उस कमेटी की मेंबर मैं खुद भी हूँ और मैं ये चाहूँगी कि मेरी किताब का सिलेक्शन ज़रूर हो, तो एक तरीके से हो जाएगा पिक्यूनरी बायसनेस, ताकि मुझे खुद को प्रॉफिट मिल रहा है, तो उस उसको कहते हैं पिक्यूनरी बायसनेस, जो नहीं होनी चाहिए।
ओके।
तीसरा होता है ऑफिशियल बायसनेस। ऑफिशियल बायसनेस कैसे होती है? बहुत सारे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट जैसे म्युनिसिपल कॉरपोरेशन डिपार्टमेंट हो गया या जो भी अथॉरिटीज़ जो टेंडर्स निकालती हैं कंस्ट्रक्शंस के लिए या किसी भी तरीके की, मान लीजिए वो कोई पॉलिसी डिसीजन लेती हैं कि हम ये टेंडर इस इस तरीके से एग्जीक्यूट होना है। अब जो टेंडरर है वो टेंडर उस पॉलिसी को चैलेंज करता है, बट अगर कानून उसमें जो स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन है वो यही कहता है कि जो जिन ऑफिसर्स ने वो पॉलिसी बनाई है वही ऑफिसर्स, अगर कोई किसी को कोई ग्रीवियंस है वही सेम ऑफिसर्स इंक्लूड होंगे और वो पॉलिसी सही है या गलत है देखेंगे, तो एक तरीके से ऑफिशियल बायसनेस वहाँ पर आ सकती है।
ओके।
इसलिए जनरली पहले शुरू शुरू में जो ऑफिसर्स होते थे सेम ऑफिसर्स, उनका पैनल कॉन्स्टिट्यूट कर दिया जाता था, पर ये देखा गया कि धीरे धीरे वो अपनी ही पॉलिसी को सही कहेंगे, गलत तो कहेंगे नहीं अगर आज कोई डिपार्टमेंट अपनी पॉलिसी बनाता है। इसलिए धीरे धीरे सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि एक बाहर का व्यक्ति जो कि अनबायस तरीके से डिसीजन दे सके, ना तो वो टेंडर के या एम्प्लॉय के फेवर में हो, ऐसा कोई ना कोई ज़रूर उस पैनल पे होना चाहिए ताकि अनबायसनेस डिसीजन दिया जाए। इसमें एक चीज़ और आती है कि a person can not जज हिज ओन एक्ट. माने कि अगर आज मैंने ही खुद कुछ किया है और आज मुझे ही उसको जज करना पड़े ये सही है या गलत है, वो जो रूल है वो गलत होता है। एक एक्ट जो सेम करे वो खुद को जज नहीं कर सकता। ये भी एक natural principle of natural justice का बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट रहता है।
तो वैसे क्या हम अपने आप को खुद जज कर सकते हैं कानून?
नहीं कर सकते ना, इसीलिए तो।
<laughs>
जी, तो जैसे कि आपने बताया कि प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस जो है वो इंश्योर करता है कि fairness हो,
ओके ग्रेट। <laughs> हम्म।
हाँ, क्योंकि इसका एक तीसरा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है रीजन्ड ऑर्डर।
अनबायसनेस हो। हम्म।
रीजन्ड ऑर्डर माने कि आज मान लीजिए कि मैं कहीं पर जॉब कर रही हूँ, रातों रात मुझे एक लेटर आता है यू हैव बीन सस्पेंडेड और यू
अच्छा।
ओह,
हैव बीन टर्मिनेटेड।
हम्म।
अब उस ऑर्डर में या जो भी मुझे कम्युनिकेशन हुआ उसमें कोई रीज़न नहीं है, रीज़न नहीं है और कोई भी टर्मिनेशन या सस्पेंशन से पहले मुझे अपना पक्ष रखने का
हम्म।
मौका ही
मौका नहीं दिया गया, अवसर नहीं दिया गया, तो प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस के अगेंस्ट होता है।
ओके।
निर्णय कैसा हो या क्या हो, सही हो या गलत हो, यहाँ पर ये नहीं, पर निर्णय लेने के लिए जो प्रक्रिया अपनाई जाती है बेसिकली उसमें प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस बहुत महत्वपूर्ण रखता है।
हाँ, मैं
यानी अपनी बात को कहने का मौका।
वो भी एक अनबायस्ड तरीके से डिसीजन लिया जाए। इसलिए जैसे कि कहते हैं कि supposedly if somebody has given a judgment in high court that the same person cannot judge his own judgment when it is before it is challenged.
hmm.
तो इसलिए you can not जज your own act.
ओके।
ओह! ऑलराइट। बहुत अच्छे तरीके से आपने हमें समझाया, हमें बहुत अच्छे से समझ भी आया।
बिल्कुल।
<laughs> तो अगर हम प्राकृतिक न्याय के सिद्धांतों द्वारा लीगल केसेस में फेयर और अनबायस्ड डिसीजन मेकिंग की बात करें तो इसे कैसे सुनिश्चित किया जा सकता है?
देखिए, इसको इस तरीके से सुनिश्चित किया जा सकता है, मैं दो एग्जाम्पल दूंगी इसमें।
हम्म।
अगर ये एक आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं तो उसको सुनिश्चित करने के लिए आज अगर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अपने किसी भी एम्प्लॉय के अगेंस्ट कोई एक्शन लेती है, चाहे वो टर्मिनेशन, सस्पेंशन या कोई भी एडवर्स या कोई भी एडवर्स एक्शन होता है, तो उसके लिए उस एम्प्लॉय को पहले एक नोटिस दिया जाता है।
हम्म। अच्छा।
अगर बिना नोटिस दिए, जैसे कि मैंने पहले बताया, जब आपको सस्पेंड कर दिया जाए, टर्मिनेट कर दिया जाए या आपके अगेंस्ट कोई डिसिप्लिनरी इंक्वायरी की जाए या चार्ज चार्जशीट की जाए, तो that is against the principle of natural justice. तो सबसे पहला इम्पॉर्टेंट होता है नोटिस देना।
ओके।
अगर बिना नोटिस दिए कोई भी ऑर्डर विद रिस्पेक्ट टू जिससे कि आपका इंटरेस्ट किसी भी एम्प्लॉय का या किसी का भी इंटरेस्ट इम्पैक्ट होता है, तो that will be against principle of natural justice.
तो ये जो आ, आपने नोटिस की बात की, ये नोटिस का कोई टाइम लिमिट होता है कि इतने दिन पहले ये नोटिस आना चाहिए या इमीडिएट नोटिस पे भी हम लोग कर सकते हैं?
इसी जैसे अगर एम्प्लॉयमेंट की बात की जाए तो जब किसी की अपॉइंटमेंट होती है तो उस अपॉइंटमेंट में लिखा होता है that if you want to terminate, suspend या आपको खुद अगर जॉब छोड़नी है तो आपको भी एक नोटिस देना पड़ता है।
राइट।
तो उसी उस अपॉइंटमेंट ऑर्डर में ही जनरली वो टाइम दिया जाता है। इसी तरह अगर टेंडर्स की बात करी जाए तो टेंडर्स को टर्मिनेट करने के लिए या कैंसिल करने के लिए जो टेंडर डॉक्यूमेंट होता है उसमें वो टाइम पीरियड दिया जाता है। तो सबसे पहले प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस को सुनिश्चित करने के लिए होता है कि कोई भी इफ़ेक्टेड पर्सन जो कि आपके एक्शन से इफ़ेक्ट होगा उसको एक नोटिस दिया जाए ताकि वो अपना पक्ष रखा रख जाए।
ओके।
अच्छा, principle of natural justice generally judicial, quasi judicial या एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शंस में ज़्यादा ज़्यादा महत्वपूर्ण रहता है। पर इसी के साथ हमें ये बात भी ध्यान रखनी चाहिए, अगर कोई इमरजेंसी सिचुएशन है या कोई ऐसे तथ्य हैं कि जहाँ पर आप किसी भी फैक्ट को रिब्यूट नहीं कर सकते हैं, रिब्यूट नहीं कर सकते हैं, तो वहाँ पर प्रिंसिपल ऑफ जस्टिस का कई बार एप्लीकेशन नहीं होता है,
हम्म। हम्म बोल। हम्म। ओके।
जी।
है ना। अच्छा, दूसरा रहता है कि नोटिस के बाद आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो दूसरा पक्ष है उसको सफिशिएंट टाइम दिया जाए अपना केस, अपना पक्ष आपके सामने रखने के लिए।
हम्म। ओके, तो मतलब हाँ बिल्कुल, उन मतलब टाइम भी दिया जाए और टाइम से पहले भी सामने वाले इंसान को इन्फॉर्म कर दिया जाए।
हाँ, सन को एक इन्फॉर्म कर दिया जाए ताकि उसके पास अवसर उसके पास हो कि वो अपना पक्ष रख सके। जैसे कि मान लीजिए कि आपको आज एक किसी को आपने नोटिस दिया, अब आज उस आप उसको कह दें कि आज हम आपके अगेंस्ट एक्शन ले रहे हैं, 3 बजे हम एक्शन लेंगे, 2 बजे तक आपको हमें रिपोर्ट करना है <laughs>
हम्म। एग्जैक्टली।
मतलब
तो वो
<laughs> हाँ।
अनरीज़नेबल नहीं होना चाहिए।
अनरीजनेबल नहीं होना चाहिए, रीजनेबल होना चाहिए।
एग्जैक्टली।
बिल्कुल।
इसके बाद ये होता है अगर हम टेंडर मैटर्स में जाएं तो टेंडर्स अगर आप कैंसिल करते हैं, काम देने के बाद अगर कैंसिल करते हैं और काम शुरू हो चुका है, तो वहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस बहुत मान्य रखता है।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
बिल्कुल। और यहाँ पर आपने कॉन्फ्लिक्टिंग इंटरेस्ट की भी बात की, मान लीजिए दो पार्टीज हैं, उनके अलग-अलग इंटरेस्ट हैं, ठीक है, अब उसे एक बैलेंस्ड वे में अप्रोच कैसे किया जा सकता है प्रिंसिपल्स ऑफ जस्टिस का इस्तेमाल करके?
इस उसमें ये इम्पोर्टेंट रहता है कि अगर दो पार्टीज़ हैं और एक किस और तीसरे पैनल है या कोई व्यक्ति है जिसने निर्णय लेना है, तो वो सबसे पहले दोनों पार्टी से एसोसिएटेड ना हो, अनबायस्ड हो।
हम्म। अच्छा।
सबसे इम्पोर्टेंटली ये होता है।
ये एसोसिएशन कैसे चेक की जाती है, वेरीफाई कैसे
हम्म।
एसोसिएशन जैसे मैंने पहले बताया, आपकी कोई पर्सनल लाइकिंग,
होता है? हम्म।
हम्म, अच्छा, ऑफिशियल हो गया।
आपका कोई ऑफिशियल वर्क, या आप किस तरीके से किसी से कनेक्टेड हैं, या आपका कोई पर्सनल गेन हो सकता है। जैसे कि आप हाल फिलहाल में देखेंगे कई बार मैटर्स में जजेस रिक्यूज़ करते हैं कि हम सपोजली मान लीजिए किसी को जानते हैं, रिलायंस के मैटर में कई जजेस ने रिक्यूज़ किया कि हमारे कई उस कंपनी में शेयर हैं, तो it is a kind of जहां आपका एक फाइनेंशियल इन्वॉल्व होता है।
ओके।
कहीं पे आपका पर्सनल इन्वॉल्व होता है, जैसे कि अगर ऑफिसर्स डिपार्टमेंट्स हैं तो डिपार्टमेंट्स में अगर वही डिपार्टमेंट के सेम ऑफिसर ने पॉलिसी बनाई है या same supposedly I am your officer and I am giving you the notice,
हम्म।
हम्म।
और मुझे ही कहा जाए कि ये नोटिस को इन्होंने चैलेंज किया, आप देखिए कि ये नोटिस गलत है या सही, तो मेरा पर्सनल वहाँ पे ऑब्लिगेशन है, I am personally linked with it, so I can't जज my own act.
अच्छा।
That is what I said, you can't act जज your own act when it comes to principle of natural justice.
hmm. तो अगर बाई चांस कोई हम ये समझते हैं कि ये जो हमारा केस है ये प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस का है और हम इसे पेश कर, सामने इसको लेकर जाते हैं और वहाँ जाके पता चलता है कि इसमें ये अप्लाई ही नहीं होता।
इसी principle of natural justice has not been defined.
हम्म।
ये एक ऐसा है, ये एक लॉ ये है कि हर किसी को बोल अपना केस अपना केस रखने के लिए आपको अपॉर्चुनिटी देनी है।
अच्छा।
इसलिए आप देखेंगे कि जहाँ पर अगर कई बार कोई भी व्यक्ति वकील नहीं कर पाता तो लीगल एड, लीगल सर्विस, ताकि उसको एक अपॉर्चुनिटी दी जाए, वो ये ना कह सके कि मुझे मेरे पक्ष रखने का अधिकार से वंचित रखा गया। इसलिए गवर्नमेंट भी ऐसे लीगल एड्स देकर उसको हेल्प करती है।
ओके। तो मतलब अगर किसी तरह से कोई अगर कोई वकील नहीं कर पा रहा या फाइनेंशियल इश्यूज के चक्कर में या कुछ भी है, तो वो अपने आप को खुद जो है अपने अ, पर
पिटिशनर इन पर्सन भी वो प्रेजेंट कर सकता है, चाहे वो आज की हमारी न्यायपालिकाएं हो या हमारे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स की कोई इंक्वायरी हो। इम्पॉर्टेंटली ये रहता है कि जो भी व्यक्ति किसी भी चीज़ से प्रभावित है उसे अपने पक्ष रखने का अनबायस तरीके से मौका दिया जाए, अवसर दिया जाए।
पूरा हक है। हम्म।
अगर वो अवसर नहीं दिया जाता तो होता है कि you have violated principle of natural justice.
Okay, तो दर्शकों अभी हमने समझा प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस के बारे में और ये जानकारी हमारे साथ साझा कर रही थी advocate Sakshi Kakkar, AOR Supreme Court of India से। मैम बहुत बहुत शुक्रिया DD Morning Show में आने के लिए और इतना अच्छा टॉपिक हमें समझाने के लिए। Thank you so much.
बहुत बहुत शुक्रिया मैम आपका।
धन्यवाद।